Sawan Somvar Vrat 2024। हर हर महादेव। दोस्तों, आज हम बात करेंगे 2024 में सावन मास कब से शुरू हो रहा है, Sawan Somvar व्रत कब कब रखे जाएंगे और साथ ही जानेंगे सावन मास शुरू होने से पहले किए जाने वाले कुछ खास कार्यों के बारे में, इसलिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहे। लेकिन उससे पहले हे भोलेनाथ, जो भी दर्शक इस वीडियो को लाइक करे और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय भगवान शिव पार्वती लिखे, उन पर भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद हमेशा बना रहे, उनके घर में धन की कभी कोई कमी न रहे, उनका घर हमेशा खुशियों से भरा रहे। दोस्तों, सावन का महीना देवों के देव महादेव को सबसे अधिक प्रिय महीना है। ज्योतिष अनुसार इस साल कई वर्षों बाद सावन पर बेहद ही दुर्लभ सहयोग बन रहा है। इस साल सावन मास की शुरुआत और समापन दोनों ही भगवान शिव की आराधना के खास दिन सोमवार को हो रहा है, जो कि महादेव को प्रसन्न करने के लिए और भी अधिक खास होगा। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार देवशयनी एकादशी तिथि से भगवान विष्णु चार महीने के लिए क्षीर सागर में शयन करने चले जाते हैं। ऐसे में सृष्टि का कार्यभार भगवान शिव संभालते हैं। दोस्तों, सावन मास के इन्हीं चार महीनों में शिव पूजा से मनोकामना पूरी होती है। तो आइए जानते हैं सावन मास कब से शुरू हो रहा है, Sawan Somvar कब कब रखे जाएंगे और सावन मास शुरू होने से पहले किन कार्यों को करना शुभ होता है। सबसे पहले जान लेते हैं सावन मास कब से कब तक रहेगा। दोस्तों, इस बार सावन मास की शुरुआत 22 जुलाई 2024 दिन सोमवार से होगी और 19 अगस्त 2024 दिन सोमवार को सावन मास समाप्त होगा। अब जान लेते हैं Sawan Somvar व्रत की अन्य तिथियां क्या रहेगी। दोस्तों, सावन का पहला सोमवार 22 जुलाई को है, सावन का दूसरा सोमवार 29 जुलाई को है, सावन का तीसरा सोमवार 5 अगस्त को है, सावन का चौथा सोमवार 12 अगस्त को और सावन का पांचवां सोमवार 19 अगस्त को पड़ेगा। अब जान लेते हैं कि सावन मास शुरू होने से पहले क्या-क्या करना चाहिए। दोस्तों, सावन मास मनोकामना पूरी करने वाला महीना माना जाता है। विशेषकर सावन में पड़ने वाले सोमवार और मंगलवार व्रत इच्छा पूर्ति वाले माने जाते हैं। दोस्तों, सावन में शिव जी की कृपा पाने के लिए हमें पहले ही कुछ कार्यों को कर लेना चाहिए। तो आइए जानते हैं ये कार्य क्या है। दोस्तों, सावन मास शुरू होने से पहले घर की साफ सफाई कर लें। सावन मास में सात्विकता का खास ख्याल रखना चाहिए। ऐसे में घर में रखी तामसिक चीजों को हटा लें। दोस्तों, सावन में शिवलिंग का जलाभिषेक करने के लिए हमें गंगा जल की आवश्यकता होती है, इसलिए गंगा जल की व्यवस्था पहले से ही कर लें। दोस्तों, शिव पूजा और शिव मंत्रों का जाप करने के लिए रुद्राक्ष की माला लाकर रख लें। सावन के पहले दिन से घर के मुख्य द्वार पर या घर के ईशान कोण में गंगा जल से भरा हुआ कलश अवश्य रखें।
दोस्तों, महादेव को प्रसन्न करने के लिए बेल पत्र, शमी पत्र और धतूरा आदि महादेव की सभी प्रिय चीजें एकत्रित कर लें ताकि आपको किसी भी तरह की परेशानी का सामना न करना पड़े। दोस्तों, सच्ची श्रद्धा से कमेंट में जरूर लिखे जय भोलेनाथ, जय शिव शंभू। साथ ही देवों के देव हर हर महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखे। मैं उम्मीद करता हूं ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, वीडियो को लाइक करें। प्रिय मित्रों, वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय भोलेनाथ।